बच्चों, आज हम क्लास 10th के विद्युत अर्थात electricity जो हमारा चैप्टर है उसके numericals पर, आंकिक प्रश्नों पर बात करेंगे। बच्चों, इस चैप्टर में कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूलाज हैं, जैसे धारा बराबर आवेश बटे समय, current is equal to charge upon time. हम इसको करंट को आई से व्यक्त करते हैं, आवेश या चार्ज को क्यू से और समय को टी से, तो ये होता है I is equal to Q upon T. फिर दूसरा हमारा फार्मूला है इसमें महत्वपूर्ण विभवांतर, पोटेंशियल डिफरेंस, जिसको हम V से व्यक्त करते हैं। V is equal to किया गया कार्य जो हम वर्क करते हैं W और अपान आवेश Q, आपका चार्ज Q, तो V is equal to W upon Q, विभवांतर बराबर किया गया कार्य बटे आवेश। तीसरा है ओम्स लॉ, ओम का नियम, जिसमें हम कहते हैं कि रेजिस्टेंस जो है प्रतिरोध R बराबर विभवांतर V बटे धारा I, मतलब जो रेजिस्टेंस R है वो इक्वल है पोटेंशियल डिफरेंस V और धारा I के अनुपात के, तो R is equal to V upon I। फिर प्रतिरोधकता का हमारा फार्मूला है rho is equal to R A upon L, जहां R प्रतिरोध है, A वो तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, और L उसकी लंबाई है। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन को आप पाई आर स्क्वायर भी लिख सकते हैं। फिर प्रतिरोधों का कोर्स में हमारे श्रेणी क्रम सीरीज में कैसे रेजिस्टेंसेस को जमाते हैं श्रेणी क्रम में, उसका फार्मूला है R is equal to R one plus R two plus R three. और प्रतिरोधों के समांतर क्रम समूहन का फार्मूला है one upon R is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, अगर हम तीन प्रतिरोधों को श्रेणी या समांतर क्रम में जोड़ें। शक्ति परिपथ की P is equal to V I, विभवांतर V और धारा I के गुणनफल के बराबर है। और जूल का जो तापन नियम है वो है H is equal to I square R T. तो बच्चों, ये इतने सारे फार्मूलाज हैं और इन फार्मूलाज पर बेस्ड जो है क्वेश्चन हमारी एग्जाम में आते हैं, तो आप ये फार्मूला को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा और मैं एक एक करके इन फार्मूला पर आपको क्वेश्चंस बताने का प्रयास करता हूं। जैसे यहां पे एक एग्जांपल देख लीजिए कि किसी विद्युत बल्ब के तंतु में से 0.5 एम्पियर विद्युत धारा 10 मिनट तक प्रवाहित होती है, तो विद्युत आवेश का परिमाण क्या होगा। अगर आप यहां ध्यान से देखें तो ये विद्युत धारा, ये करंट है, ये आई हो गया आपका, ये टाइम है टी हो गया है, और क्यू पूछा है, तो आई क्यू और टी का जो रिलेशन होगा उससे ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। देखिए आई 0.5 एम्पियर, टी जो है 10 मिनट है, और आपका क्यू पूछा है, कौन सा फार्मूला है, धारा बराबर आवेश बटे समय, I is equal to Q upon T, current is equal to charge upon time. तो चलिए फार्मूला यूज करते हैं और वैल्यू को हम पुट करते हैं, तो करंट के प्लेस पर 0.5 लिखेंगे, आवेश के प्लेस पर क्यू ही रहेगा क्योंकि वो निकालना है उसका परिमाण, और टी के प्लेस पर लिखेंगे हम 10 मिनट लिखा है तो इसको सेकंड में चेंज करेंगे तो होगा 10 इंटू सिक्सटी सेकेंड। तो बच्चों अब आपका ये अगर हम क्रॉस इसको मल्टीप्लाई कर दें तो 0.5 point five into ten into sixty तो ये आपका 600 में 0.5 का मल्टीप्लाई होगा तो ये बनेगा 300 कुलाम, क्योंकि आवेश का मात्रक कुलाम है, इसलिए हमें उत्तर में कुलाम लिखना होगा, मात्रक सहित हमें उत्तर देना है। तो बच्चों देखिए, ये फर्स्ट आपका जो है I is equal to Q upon T पर बहुत सिंपल क्वेश्चन इस ढंग से पूछा जा सकता है। Then after देखिए यहाँ पर 12 वोल्ट विभवांतर के दो बिंदुओं के बीच टू कुलाम आवेश को ले जाने में कितना कार्य करना पड़ेगा। देखिए विभवांतर या आवेश और कार्य पूछा है। आपको पता है कि विभवांतर, कार्य और आवेश में क्या सूत्र है। विभवांतर V is equal to potential difference, V is equal to work W, कार्य W और आवेश चार्ज Q। तो V is equal to W upon Q यहां लग रहा है, आपको W निकालना है, V दिया है, Q दिया है, तो आप तो वही V is equal to W upon Q से चलिए और वैल्यू पुट कर दीजिए। V के प्लेस पर आप लिखेंगे 12, W आपको निकालना है और Q के प्लेस पर आपने लिखा 2, तो W is equal to हो गया 24। और बच्चों ये कार्य है और कार्य का ऐसा ही पद्धति में मात्रक होता है जूल, तो ये हो जाएगा 24 जूल। तो इस तरह से हमने I is equal to Q upon T और V is equal to W upon Q पर सम समझे। हमें numericals में ये देखना पड़ेगा कि ये न्यूमेरिकल जो पूछा जा रहा है, ये जो आंकिक पूछा जा रहा है, इसमें हमें क्या-क्या वैल्यूज दी है और हमें क्या वैल्यू को निकालना है। चलिए आइए और क्वेश्चंस पर देखते हैं। हम ओम्स लॉ पर आते हैं और ओम्स लॉ के हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। देखिए बच्चों यहां क्वेश्चन को देखिए, किसी अज्ञात प्रतिरोध के प्रतिरोधक के सिरों से 12 वोल्ट की बैटरी को जोड़ा गया है। मतलब ये 12 वोल्ट की बैटरी को आपने जोड़ा है तो परिपथ में 2.5 मिली एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है। बच्चों एक बात ध्यान रखिएगा, ये मिली एम्पियर वगैरह जब भी शब्द आते हैं तो आपको इनको एम्पियर में कन्वर्ट करना चाहिए, मिली वोल्ट को वोल्ट में कन्वर्ट करना चाहिए, अगर मिनट लिखा है तो सेकंड में कन्वर्ट करना चाहिए, ताकि आपके सही सही मात्रक आखिरी में आप उत्तर के समय लिख पाए। तो प्रतिरोधक के सिरों पर 12 वोल्ट की बैटरी को जोड़ा तो ये आपका हो गया विभवांतर, पोटेंशियल डिफरेंस, और 2.5 मिली एम्पियर की धारा मिली, मतलब ये हो गया आपका करंट धारा। तो ये V हो गया और ये I हो गया और R पूछा है, प्रतिरोधक का प्रतिरोध ज्ञात करो। तो आपको अच्छे से पता है कि ओम का नियम कहता है कि प्रतिरोध R बराबर होता है विभवांतर V बटे धारा I। आप वैल्यू पुट कर देंगे तो देखिए R is equal to हो जाएगा विभवांतर के प्लेस पर 12 और ये I के प्लेस पर 2.5 मिली एम्पियर, तो 2.5 point five into ten to the power minus three, क्योंकि मिली एम्पियर है तो इसको एम्पियर में कन्वर्ट करेंगे तो ये होगा ten to the power minus three ampere. तो अब देखिए इसको थोड़ा सा आप सॉल्व करिए, तो देखिए मैं ये दशमलव हटा रहा हूं तो यहाँ 120 हो जाएगा, 120 twenty upon twenty five into ten to the power three, और इसको जब मैं सॉल्व करता हूं तो ये बनता है 4.8, 120 में 25 का division into ten to the power three ohm. ये इस प्रतिरोधक का प्रतिरोध होगा जो कि हमारा अज्ञात था। तो हमने क्या किया यहां पर, ये विभवांतर को पहचान लिया, ये धारा को पहचान लिया और प्रतिरोध निकाल दिया।
अब देखिए यहाँ प्रश्न को देखिए, किसी बल्ब के तंतु का प्रतिरोध 1200 ओम है, 1200 ओम है, तो यह बल्ब 220 वोल्ट के स्रोत से कितनी धारा लेगा। अब देखिए ये वही तो क्वेश्चन हो गया, यहाँ रेजिस्टेंस दिया है, प्रतिरोध दिया है, और ये वोल्टेज दिया है और करंट पूछा है, ठीक है ना। तो ये रेजिस्टेंस दे दिया और क्या दिया, वोल्टेज दे दिया और करंट पूछा है ये बल्ब के लिए। तो सबसे पहले हम बल्ब हेतु निकाल लें। देखिए resistance R is equal to V upon I, formula को हमेशा इसी रूप में लिखना चाहिए, नए नए तरीके से फार्मूला नहीं, नहीं लिखा जाना चाहिए। तो अब बल्ब हेतु देखिए आर के प्लेस पर 1200, वी के प्लेस पर बच्चों क्या लिखेंगे 220, ये 220 और आई हमें निकालना है। तो देखिए आप आई को यहां ले जाइए और 1200 को नीचे ले आइए, ये 220 अपान 1200 और बच्चों ये आपका एक जीरो से एक जीरो कैंसिल होगा और 22 अपान 120 और आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा 0.18 एम्पियर। तो इस तरह से आपने ये बल्ब कितनी धारा लेगा ये आपने पता कर लिया। अब इसी प्रश्न में पूछा है कि अगर हीटर की कुंडली का प्रतिरोध 100 ओम है तो यह 220 वोल्ट के स्रोत से कितनी धारा लेगा। मतलब यहां पर उसने आर चेंज कर दिया है, क्योंकि वो आर अब किसका हो गया है, हीटर का हो गया है, और वी तो वही है, और फिर से आई पूछा है, तो यही फार्मूला वापस से लगाना है। इस बार किसके लिए लगाना है, हीटर हेतु लगाना है। R is equal to V upon I, R के प्लेस पर आप 100 लिख देंगे, बाकी वैल्यू वही रहेगी। तो देखिए यहां से आप आई की वैल्यू निकालेंगे टू ट्वेंटी अपान हंड्रेड, तो जीरो से जीरो कैंसिल होगा, ट्वेंटी टू अपान टेन तो हो जाएगा टू पॉइंट टू एम्पियर। तो इस तरह से हमने ये ओम्स लॉ पर बेस्ड क्वेश्चन भी सॉल्व किया। तो इसमें भी हमने बहुत ध्यान रखा है कि हमको जो वैल्यूज दी हुई है वो हमें पहले आइडेंटिफाई कर लेना चाहिए कि हमें क्या-क्या दिया और क्या-क्या पूछा है। अब देखिए यहां पर रजिस्टिविटी या प्रतिरोधकता के ऊपर भी क्वेश्चन ये थोड़ा सा टफ साइड में जाता है, इसको आप देख लीजिएगा कि किसी धातु के एक मीटर लंबे तार का प्रतिरोध 26 ओम है, तो ये आपकी लेंथ आ गई यहां पे, ठीक है, वन मीटर, और रेजिस्टेंस है 26 ओम, ये आर आ गया कैपिटल। तार का व्यास दिया है 0.3 एम एम, तो ये डायमीटर दिया है तार का, व्यास दिया है तो त्रिज्या निकाल लेंगे। और प्रतिरोधकता पूछी है तो प्रतिरोधकता का हमें पता है फार्मूला कि प्रतिरोधकता जो है रो इज इक्वल टू होता है R A upon L, R यहां रेजिस्टेंस है, A area of cross section अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल जिसको आप पाई आर स्क्वायर लिख सकते हैं, तो R into pi R square upon L ये फार्मूला बन जाएगा। और बच्चों आप इसको बहुत आराम से, अब आपको सबसे पहले तो ये पता करना है कि देखिए आर की वैल्यू तो आपके पास है 26 है, एल भी आपको दिया वन मीटर, पाई आपको वैसे ही पता है 3.14 होता है। अब ये जो आर है, स्मॉल are है, ये स्मॉल are जो है ये यहां से निकलेगा इस व्यास से। तो देखिए ये डायमीटर है, व्यास है 0.3 एम एम, तो ये आप देखिए इससे अपन त्रिज्या कैसे निकालेंगे। त्रिज्या होती बच्चों व्यास में दो का भाग लगाने पर त्रिज्या प्राप्त होती है, आपको पता है।
तो अगर मैं आर स्क्वायर करूँगा तो ये हो जाएगा डी स्क्वायर बाय फोर, क्योंकि मुझे आर स्क्वायर की वैल्यू निकालना है। अब देखिए डी स्क्वायर, तो डी कितना है 0.3 और एम एम है तो इसको आप बदलेंगे मीटर में into ten to the power minus three करेंगे और इसका हो गया स्क्वायर अपान फोर। तो ये आर स्क्वायर की बच्चों वैल्यू है, जो वैल्यू हम यहाँ पर इसमें पुट करेंगे। चलिए अब पुट करते हैं हम। ये देखिए कैपिटल आर के प्लेस पर 26 ओम इंटू पाई के प्लेस पर 3.14, एल के प्लेस पर 1 इंटू, और ये देखिए पूरी वैल्यू जो आर स्क्वायर की हमारे हमने बनाई है, आर स्क्वायर की जो वैल्यू है ये यहाँ रख दीजिए। देखिए 0.3 का स्क्वायर करेंगे तो 0.09 into ten to the power minus three का स्क्वायर करेंगे तो ten to the power minus six upon four. अब बच्चों देखिए थोड़ा सा मल्टीप्लाई कर लीजिए, थोड़ा ये इसका मैथमेटिक्स थोड़ा सा टफ बन सकता है। तो 26 में 3.14 का मल्टीप्लाई किया, ये 81.64 हुआ, और इंटू फोर में वन का मल्टीप्लीकेशन फोर, और ये ऐसी की ऐसी ये हमने वैसा का वैसा इसको लिख लिया। अब हम इसमें इसका मल्टीप्लाई करेंगे और उसके बाद आप देखेंगे ये होगा 0.09 में 81.64 का multiplication 7.347 into ten to power minus six upon four. और बच्चों जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा 1.84 into ten to the power minus six ohm metre, क्योंकि रेजिस्टिविटी है, प्रतिरोधकता है, तो उसका मात्रक होता है ओम मीटर। अब बच्चों यहाँ एक महत्वपूर्ण बात आपने देखी, आपके मन में सवाल आ सकता है कि मैथमेटिकली ये थोड़ा टफ पड़ रहा है, इसमें मल्टीप्लिकेशन करना, डिवीजन करना, तो क्या इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं? तो वैल्यूज तो चेंज की जा सकती है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि आप उसको समझते कैसे हैं, आप उसको कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि इसमें कौन क्या दिया हुआ है और पूछा क्या है। तो इस तरह से आप ये रेजिस्टिविटी या विद्युत प्रतिरोधकता का क्वेश्चन भी कर सकते हैं। चलिए बच्चों अब आगे चलते हैं। आगे बच्चों आपको पता है कि हमने जो रेजिस्टेंस है, प्रतिरोध है, तो उनका श्रेणी क्रम और समांतर क्रम, मतलब सीरीज और उनको पैरेलल में कैसे जोड़ते हैं, इस पर आधारित क्वेश्चन हमें देखना चाहिए। तो जैसे कि यहाँ पर एक चित्र बनाया हुआ देखिए आप कि फोर ओम और ट्वेंटी ओम है ना, तो एक लैंप का जो प्रतिरोध है वो ट्वेंटी ओम दिया है और एक तार है जिसका एक चालक है जिसका प्रतिरोध चार ओम या फोर ओम दिया है, और एक सिक्स वोल्ट की बैटरी से इस तरह से ये जोड़े गए। आपसे पूछा है परिपथ का कुल प्रतिरोध और फिर परिपथ में प्रवाहित होने वाली कुल धारा। तो बच्चों आप यहाँ समझ गए कि ये एक के बाद एक लाइन से जुड़े हुए हैं, ये श्रेणी क्रम में है, सीरीज में है। और प्रतिरोधों का जो श्रेणी क्रम समूहन होता है वो होता है R is equal to R one plus R two. तो आप इसको फोर प्लस ट्वेंटी, तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा 24 ओम। तो ये तो आपका हो गया परिपथ का कुल प्रतिरोध। ठीक है, ये कौन से क्रम में है? इन सीरीज, श्रेणी क्रम में है ना, एक के बाद एक लगे हुए हैं श्रेणी क्रम में। अब, अब धारा का मान अगर आपको पूछे तो आपको पता है कि धारा क्या होती है, ओम्स लॉ से जानते हैं R is equal to V upon I. ठीक है, ये आर आपको दिया हुआ है और वी आपका ये लिखा है 6 वोल्ट विभवांतर, और आर आपने अभी निकाला है 24 ओम, तो आप आई आराम से निकाल सकेंगे। तो देखिए ये हो गया 24 is equal to six upon I, और यहां से आपने अगर आई की वैल्यू निकाली थी होगा सिक्स अपान ट्वेंटी फोर, और ये हो जाएगा 0.25 एम्पियर। बच्चों ये परिपथ में प्रवाहित कुल धारा तो है ही, साथ में एक महत्वपूर्ण बात यह भी ध्यान रखिएगा कि कई बार वो परिपथ में प्रवाहित कुल धारा की प्लेस पर यह पूछ लेते हैं कि इस 4 ओम में से प्रवाहित कुल धारा निकालो या 20 ओम में से प्रवाहित कुल धारा निकालो। तो श्रेणी क्रम में बच्चों ये धारा समान ही रहती है, 4 ओम में भी वही होगी जो परिपथ में से बहेगी और 20 ओम में से भी वही होगी जो परिपथ में से बहेगी। तो हमें यहां पर अगर परिपथ में प्रवाहित कुल धारा पूछें तब भी यही लिखना है। जैसे मान लीजिए आपसे पूछ लिया होता कि 4 ओम और 20 ओम और ये 6 वोल्ट का क्वेश्चन दे देते और पूछते 20 ओम में से प्रवाहित धारा निकालिए, तब भी ये धारा का मान यही रहता। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें। तो इस श्रेणी क्रम में हम समझ गए कि R is equal to R one plus R two plus और भी मान लीजिए रेजिस्टेंस जुड़े हो तो सबको जोड़ लेंगे, और जो उसका कुल प्रतिरोध आएगा उस कुल प्रतिरोध से ही सर्किट में बहने वाली धारा की कैलकुलेशन हम करेंगे। चलिए एक बड़ा मजेदार क्वेश्चन है, इसको भी देख लेते हैं कि मान लीजिए 6 ओम के 3 प्रतिरोधक किस प्रकार संयोजित करें। 3 रेजिस्टेंस है, तीनों ही 6 ओम 6 ओम 6 ओम के हैं, 6 6 ओम तीनों की वैल्यू है, और वो चाह रहे हैं कि 9 ओम तो एक, अ, मतलब प्राप्त संयोजन का जो कुल प्रतिरोध है या तो वो 9 ओम मिल जाए या 4 ओम मिल जाए। अब बच्चों 9 ओम कैसे मिलेगा और 4 ओम कैसे मिलेगा? वो कह रहे हैं आपको छूट है, आप श्रेणी क्रम में जोड़ें चाहे समांतर क्रम में जोड़ें। तो देखिए अगर आप देखें, मैंने यहां पर इनको जोड़ने का प्रयास किया, देखिए ये 6 ओम और 6 ओम को मैंने यहां जोड़ा है समांतर क्रम में, इसको मैंने आर वन और are to नाम दे दिया है, और बाद में जो इनका कुल प्रतिरोध आएगा इन दोनों का मिलाकर, उसके साथ मैंने इस आर थ्री को मतलब अगले 6 ओम को, तीसरे 6 ओम को श्रेणी क्रम में जोड़ा है। तो देखिए इसको कि सबसे पहले दो प्रतिरोध हमने समांतर क्रम में जोड़े, हमें पता है समांतर क्रम का formula one upon R dash is equal to one upon R one plus one upon R two. चूंकि मैं फाइनल रिजल्ट में आर लाना चाह रहा हूं इसलिए मैंने यहां जानबूझकर आर डैश किया ताकि इन दोनों का मैं आर डैश बता रहा हूं, तुल्य प्रतिरोध। तो one upon R dash is equal to one upon R one plus one upon R two. बच्चों ये आर वन की वैल्यू 6 है, are to की वैल्यू भी 6 है, one upon six plus one upon six ये हुआ टू अपान सिक्स। और बच्चों ये आर डैश की वैल्यू, अब देखिए इसको पलट दीजिए, ये आर डैश ऊपर जाएगा तो ये 6 ऊपर जाएगा तो सिक्स अपान टू हो जाएगा और ये वैल्यू आ जाएगी 3 ओम। तो ये 6 ओम और 6 ओम को अगर आपने समांतर क्रम में जोड़ लिया तो इनका जो तुल्य प्रतिरोध है वो होगा थ्री ओम। अब थ्री ओम के साथ में ये आर थ्री जो है ये श्रेणी क्रम में चला जाएगा। तो श्रेणी क्रम में आपको पता है कि R is equal to R one plus R two होता है, तो सिक्स और थ्री आपका नाइन बन जाया करेगा। तो तीसरा जब आप श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा आर इज इक्वल टू जो फाइनल वैल्यू है वो हो जाएगी R three plus R dash, तो ये आपका आर थ्री और इन दोनों का मिलाकर आपने निकाला है आर डैश। तो ये देखिए ये इसके साथ ये दोनों, ये दोनों को अगर आप एक बना देते हैं तो फिर ये एक श्रेणी क्रम में हो जाते हैं। तो ये R three plus R dash six plus three is equal to nine ohm हो जाएंगे। तो हमें बताना है कि अगर नाइन ओम चाहिए तो दो प्रतिरोधकों को समांतर क्रम में जोड़ने के बाद तीसरा उसके साथ हम श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे। और अगर मान लीजिए, अ, फोर ओम हमें रिजल्ट चाहिए तो हम पहले क्या करें, दो प्रतिरोधों को, को इस तरह से देखिए आप सिक्स ओम और सिक्स ओम को हम श्रेणी क्रम में जोड़ लें तो ये आपका ट्वेल्व ओम बन जाएगा, आर वन और are to का योग, और उसके बाद आर थ्री को इसके साथ में समांतर क्रम में जोड़ दें तो जब आप तीसरा समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो देखिए समांतर क्रम में क्या होता है, one upon R is equal to one upon R one plus one upon R two, यही फार्मूला है। तो समांतर क्रम में ये one upon R dash plus one upon R three हुआ, क्योंकि ये दोनों का तो एक प्रतिरोध हो गया, इसको हमने आर डैश नाम दे दिया और वो आर थ्री के साथ कौन से क्रम में है, अब ये समांतर क्रम में है। तो समांतर क्रम का फार्मूला क्या होता है बच्चों, one upon R is equal to one upon R dash plus one upon R three. तो आर डैश आपने कितना निकाला हुआ है, ट्वेल्व ओम, ये one upon twelve plus R three कितना है, वन अपान आर थ्री आपका सिक्स है, तो ये हो गया वन अपान सिक्स। ट्वेल्व और सिक्स में एलसीएम आप लेने जा रहे हैं तो यहां ट्वेल्व आएगा, और बच्चों ये हो जाएगा one plus two three upon twelve या वन अपान फोर। तो देखिए वन अपान आर की वैल्यू आई है वन अपान फोर, तो आर की वैल्यू आ जाएगी फोर ओम। तो इस तरह से हमने कहा कि दो प्रतिरोधक आप श्रेणी क्रम में जोड़ दीजिए और तीसरा समांतर में जोड़ेंगे तो फोर ओम आ जाएगा। तो बच्चों ये संयोजन भी आप देख सकते हैं, और अगर श्रेणी समांतर क्रम के सिंपल क्वेश्चन आते हैं तो फिर आप ध्यान रखिएगा कि जो श्रेणी क्रम समूहन है उसमें जस्ट आपको दोनों को जोड़ देना है, या तीन हो तो तीनों को जोड़ दीजिएगा। और अगर समांतर क्रम का क्वेश्चन आए तो फिर इस ढंग से लिखिएगा कि one upon R is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। अभी हमने एक टाइप और आपसे डिस्कस की थी शक्ति की, कि विद्युत परिपथ में अगर आपको बल्ब की शक्ति वगैरह या इस तरह से कोई कैलकुलेशन करना हो तो शक्ति का हमने फार्मूला बताया था कि शक्ति जो है वो विभवांतर V into धारा आई होता है। अब देखिए यहां तो बहुत सीधा सीधा क्वेश्चन हो गया है कि कोई बल्ब 220 वोल्ट के जनित्र से संयोजित है तो ये V हो गया आपका, और यदि बल्ब से 0.50 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही तो ये आई हो गया। तो आपसे बल्ब की शक्ति पूछी है तो आप तो बिल्कुल सिंपली आप इसको आ, लिख देंगे अब P is equal to V I, तो V two twenty और ये आई की वैल्यू 0.5, तो ये आपका हो जाएगा 110। और शक्ति का बच्चों मात्रक होता है वाट, क्योंकि एम्पियर और वोल्ट में है आप, तो यहाँ ये वाट हो जाएगा। तो ये एम्पियर इंटू वोल्ट है तो ये वाट हो जाएगा, तो ये शक्ति का मात्रक है वाट, तो P का मान आ जाएगा 110 वाट। तो बच्चों आप शक्ति के फार्मूला को भी कई तरीके से एग्जाम में पूछा जाता है। तो जैसे मान लीजिए कई बार क्या होता है कि वो आई को यहाँ पर सपोज आई देते ही नहीं है और रेजिस्टेंस दे देते हैं, तो फिर यहाँ ओम्स लॉ से आपको आई की वैल्यू रखना है। तो आई की जब आप वैल्यू रख देंगे तो वी और आर में आ जाएगी, तो फिर आपको वी और आर में भी शक्ति का मान निकल सकता है। तो जैसे यहाँ आपको आई दिया हुआ है तो हो सकता है क्वेश्चन में आई ना दे, आपको are they दे, तो तब भी आप ओम्स लॉ से यहाँ आई की वैल्यू पुट कर दीजिएगा तो ये मान निकल जाएगा। अब देखिए एक जूल प्रभाव का क्वेश्चन था, H is equal to I square R T, ये जूल प्रभाव से हमारा एक महत्वपूर्ण सूत्र है जूल के नियम का। तो ऊष्मा से संबंधित वो नियम है, तो ऊष्मा का क्वेश्चन यहां आ गया। देखिए आप, तो चार ओम प्रतिरोधक से प्रति सेकंड सौ जूल ऊष्मा उत्पन्न हो रही है, प्रतिरोधक के सिरों पर विभवांतर ज्ञात कीजिए। तो देखिए मैं आपको बताता हूं, चार ओम प्रतिरोधक, तो ये आर की वैल्यू आपकी हो गई चार ओम, और सौ जूल ऊष्मा उत्पन्न हो रही तो एच का मान हो गया सौ जूल। ऊष्मा का ये हमारा एच से व्यक्त करते हैं हंड्रेड जूल, और प्रति सेकंड है तो टी का मान एक सेकंड हो गया, और विभवांतर पूछा है, वी पूछा है। अब बच्चों आपके पास में जो एच का फार्मूला है वो है आई स्क्वायर आर टी। एच की वैल्यू क्या है, आई स्क्वायर आर टी, उसमें वी नहीं आता, लेकिन मजेदार बात यह है कि उसमें आई आ जाता है। तो अगर आप आई निकालते हैं तो आर आपके पास है, तो वी अपने आप आ जाएगा ओम्स लॉ से। तो सबसे पहले हमें एच का फार्मूला लेकर आई स्क्वायर आर टी लगाकर वैल्यू निकालना चाहिए आई की, और जब आई की वैल्यू आ जाए तो ओम्स लॉ लगा दो, आई और आर से भी निकल जाएगा। तो हमें पता होना चाहिए कि हमको एक्चुअल, देखिए आप यहां से विभवांतर पूछ लिया है उन्होंने, वो अगर सीधे धारा पूछ लेते तो आप तो यहां सीधे जूल प्रभाव से धारा निकाल लेते, है ना, H is equal to I square R T से। लेकिन उन्होंने क्या किया, विभवांतर पूछा है, मतलब धारा के बाद भी आगे आपको काम करना पड़ेगा। तो H is equal to I square R T, H की वैल्यू हंड्रेड, आई स्क्वायर, आर की वैल्यू फोर और टी की वैल्यू वन। तो देखिए बच्चों ये हुआ hundred upon four is equal to I square, I square की वैल्यू हुई ट्वेंटी फाइव और आई की वैल्यू हो गई फाइव एम्पियर। तो देखिए आई फाइव एम्पियर आ गया और आर फोर ओम है, ओम्स लॉ लग जाएगा तो वी निकलेगा, बिल्कुल सही। तो चलिए ओम के नियम से प्रतिरोध आर बराबर विभवांतर वी और धारा आई का अनुपात है, वैल्यू पुट कर दीजिए, आर के प्लेस पर फोर, V के प्लेस पर V निकालना है विभवांतर, V रख दीजिए और I के प्लेस पर 5 कर दीजिए। 5 इंटू फोर हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा 20 वोल्ट। तो इस तरह से हम ये ऊष्मा संबंधी प्रश्नों को भी इसके माध्यम से सॉल्व कर सकते हैं। तो बच्चों हम विद्युत या Electricity में सारे फार्मूलाज पर बेस्ड क्वेश्चन को इसी तरह से सॉल्व कर सकते हैं। धन्यवाद।